Lokmat National Media Conclave में पधारे हुए हमारे मित्र और महाराष्ट्र के सबसे सीनियर मंत्री माननीय श्री सुधीर मुनगंटीवार जी, मैं Lokmat National Media Conclave में उपस्थित हुए सभी मेहमानों का Lokmat परिवार की ओर से तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं शुक्रगुजार हूं केंद्रीय सूचना व प्रसारण मंत्री माननीय श्री अनुराग सिंह ठाकुर का, जो कुछ ही समय में हमारे साथ में जुड़ने वाले हैं। यहाँ पर उपस्थित एएनआई की संपादक, एशियन न्यूज़ इंटरनेशनल एएनआई की संपादक माननीय श्रीमती स्मिता प्रकाश जी, टाइम्स नेटवर्क की ग्रुप एडिटर श्रीमती नविका कुमार जी, जो वो भी जुड़ने वाली है कुछ देर में ही हमारे साथ में, न्यूज़ 18 हिंदी के प्रबंध संपादक श्री अमीश देवगन जी, एबीपी के संपादक नेशनल अफेयर्स श्री विकास भदौरिया जी, न्यूज़ 18 Lokmat के संपादक श्री आशुतोष पाटिल जी, पंजाब केसरी एवं नवोदय टाइम्स के कार्यकारी संपादक श्री अकू श्रीवास्तव जी, राज्य सूचना आयुक्त नागपुर व छत्रपति संभाजीनगर श्री राहुल पांडे जी, Lokmat मीडिया समूह के समूह संपादक श्री विजय बाविस्कर जी, वरिष्ठ पत्रकार एवं LokmatSamachar के प्रथम पूर्व संपादक माननीय श्री एस एम विनोद जी, हिंदुस्तान टाइम्स के सहयोगी संपादक श्री प्रदीप कुमार मैत्र जी, एबीपी माझा की उप कार्यकारी संपादक सरिता कौशिक जी, जिन्होंने हमारे आग्रह को स्वीकार किया और आज इस कॉन्क्लेव में सम्मिलित सम्मिलित हुए वे सभी पैनलिस्ट, आज दो सत्रों में इस कार्यक्रम का विभाजन किया गया है। ये जो पैनल डिस्कशंस होने जा रहे हैं उसमें मॉडरेटर की महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले डिजिटल न्यूज़ एडिटर हमारे सहयोगी आशीष यादव जी जो मुंबई से पधारे हैं, एवं LokmatSamachar के एसोसिएट एडिटर श्री संजय शर्मा जी जो कि दिल्ली से पधारे हैं। इसी के साथ महत्वपूर्ण बात यह भी है कि पूरे विदर्भ से यहाँ पर पधारे हुए पत्रकार बंधु, संपादक, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकार, आप सभी सम्मानीय मेहमान, मैं आपका सबका हृदय के तहे दिल से स्वागत करता हूं। मित्रों, अभी अभी हमने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया है और अंग्रेजों से आज़ादी के उद्देश्य से सौ वर्ष पूर्व Lokmat का जन्म हुआ था। हमें आज़ादी मिल गई, लेकिन आज़ादी के फल सर्वसामान्य लोगों तक पहुंचने के लिए मेरे पूज्य बाबूजी ने, जो कि ज्येष्ठ स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है, जवाहरलाल जी दर्डा ने पहले साप्ताहिक, बाद में द्वि साप्ताहिक और फिर उन्नीस सौ इकहत्तर से नागपुर में दैनिक के रूप में Lokmat का शुभारंभ किया, प्रकाशन प्रारंभ किया। <clears throat> Lokmat के नागपुर संस्करण से स्वर्ण जयंती वर्ष Lokmat ने पूरा किया है और साथ ही साथ में Lokmat के पितृपुरुष आदरणीय बाबूजी का भी ये जन्म शताब्दी वर्ष शुरू है। आज Lokmat पूरे राज्य में, गोवा और दिल्ली में अपने पाठकों की सेवा कर रहा है। ये दोहरे खुशी के मौसम के तहत आयोजनों की श्रृंखला चल रही है और इस आयोजन की श्रृंखला में यह लोकमत मीडिया कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया है। आपके मन में ये सवाल उठता होगा और उठना स्वाभाविक भी है कि एक मीडिया घराना होने के बावजूद एक आलोचनात्मक चिंतन का ये आयोजन क्यों किया गया है? मेरा मानना है कि जब बहुत सारे सवाल खड़े हो तो आत्मचिंतन करना आवश्यक हो जाता है। मित्रों, संविधान से हमें बोलने की, लिखने की, अपना मत रखने की, आंदोलन करने की और सम्मानजनक तरीके से जीने की आज़ादी दी है। आम आदमी के इस संवैधानिक अधिकारों के लिए और आज़ादी कायम रखने के लिए निश्चय ही मीडिया की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है, ऐसे हम मानते हैं। और इसीलिए इसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा गया हुआ है। मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि इस चौथे स्तंभ को मजबूत बनाने के लिए केवल मुंबई और दिल्ली या नागपुर बैठे हुए लोग काम नहीं कर सकते हैं या शहरों में रहने वाले लोग काम नहीं कर सकते हैं, तो साथ ही साथ में यहाँ पर जो पर सब पधारे हुए हैं पत्रकार, जो कि कुछ गढ़चिरौली में रहते हैं, कुछ बुल्ढाना जिले में रहते हैं, कुछ कहीं और रहते हैं, उनकी सबकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। लेकिन मीडिया आज अपने दायित्व का सही तरीके से या अपने दायित्व को सही ढंग से निभा पा रहा है। मीडिया की क्रेडिबिलिटी जो है, इसमें क्यों सवाल उठ रहे हैं, क्यों सवाल खड़े किए जा रहे हैं? खासकर दृश्य मीडिया का बड़ा हिस्सा कटघरे के घर में खड़ा हुआ है। खास खास तौर पर मीडिया कवरेज करने वाले राजनीतिक कवरेज को और उस मामले में क्यों पक्षपात के रूप में दिखाता है, ऐसे प्रश्न अलग-अलग समय पर उठाए जाते हैं। मित्रों, भारतीय मीडिया की व्यापी व्यापकता और भिन्नता इसकी पहचान है। सैकड़ों न्यूज़ चैनल है, सैकड़ों अखबार है, हजारों वेब पोर्टल है, सबके अपने व्यू पॉइंट है। और लोकतंत्र के अंदर विचारों की भिन्नता जरूरी भी है। स्वाभाविक रूप से मीडिया की ये मीडिया जो दिखाएगा, जो देखेंगे, लेकिन मत भिन्नता और पक्षपात में फर्क होना चाहिए, ऐसा मानते हैं।
पत्रकारिता के बीच में एक सूक्ष्म लकीर होती है जिसे हम लक्ष्मण रेखा कहते हैं, और अगर हम लक्ष्मण रेखा को लांघ लेते हैं तो महाभारत में क्या हुआ आपने देखा है। और उम्मीद की जाती है कि वही लक्ष्मण रेखा कि हमें आसपास में रहना चाहिए, जहां तारीफ करना हो वहां तारीफ करनी चाहिए, जहां पर आलोचना करना हो वहां पर आलोचना करनी चाहिए। लेकिन जब उस लकीर से मीडिया दूरी बनाने लगे तो उस समय में आप पर सवाल खड़े होने स्वाभाविक है। आज खबरें या तो सरकार के पक्ष में होती है या सरकार के विरोध में होती है। खासकर डिबेट का मामला तो बहुत गंभीर है। टीवी पर डिबेट का या डिबेट की जो शुरुआत हुई उसके पीछे ये एक लक्ष्य था कि जो विशेषज्ञ है, जानकार है, उनको बुलाया जाए, उनको स्थान दिया जाए और जो व्यूअर्स है, जो पाठक है या दर्शक है, वो विषय को समझ ले। मगर आज मैं ये देख रहा हूं कि विशेषज्ञ के नाम पर जो हमारे मन में ऐसे लोगों को हम लाके खड़े कर देते हैं और उनको विशेषज्ञ का कपड़े पहना देते, चोला पहना देते और कहते हैं कि मिलिए, और वही वही चेहरे हमेशा नजर आते हैं। जब ऐसा होता है तो फिर गंभीर सवाल खड़ा हो जाता है। सवाल भी हम ही खड़े करते हैं, जवाब भी हम ही देते हैं। हम ये कैसे भूल सकते हैं कि हम चौथा स्तंभ है। हमारी जिम्मेदारी बहुत बड़ी है और इसीलिए वैचारिक ध्रुवीकरण के साथ ही क्षेत्रीय ध्रुवीकरण भी दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। किसी गंभीर मामले को लेकर मीडिया का जो सम्मिलित सुर होना चाहिए, मीडिया उससे दूर होता जा रहा है, या मैं ऐसा कहूंगा मीडिया उससे दूर हो गया है।
मीडिया को लेकर बनी धारणा गंभीर सवाल पैदा कर रही है और आज के हमारे अतिथि इन्हीं विषयों पर अपनी राय रखेंगे, ऐसा मैं मानता हूं। मेरी निजी राय यह है कि पूरा मीडिया ऐसा नहीं है। अभी भी बहुत से चैनल्स, बहुत से अखबार, बहुत से पत्रकार निष्पक्ष रूप से अपना काम कर रहे हैं, इसको, इसको सम्मानित कर रहे हैं आज भी वे। और हम ये जानते हैं कि अखबार का काम सूचना देना केवल नहीं है, तो उससे भी आकर जाकर विकसित करना है। मुझे गर्व है कि Lokmat पूरा समूह बखूबी अपनी भूमिका को निभा रहा है। हम मानते हैं कि मीडिया की भूमिका सकारात्मक होनी चाहिए, लेकिन मूल भावना शोषितों का, वंचितों का, पीड़ितों का, गरीबों के हितों में होना चाहिए और ये बहुत महत्वपूर्ण है। मित्रों, मैं अपनी बात खत्म करने के पहले आपको जानकारी देना चाहूँगा कि Lokmat के स्वर्ण जयंती महोत्सव के अवसर पर और हमने जो विशेष अंक निकाला था उसका ऑनलाइन लोकार्पण भी आज के मुख्य अतिथि केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री माननीय श्री अनुराग सिंह जी ठाकुर ने ही किया था। और स्वर्ण जयंती की श्रृंखला के तहत अनेक कार्यक्रमों का हम लोगों ने आयोजन किया था। उससे पाठकों के और हमारे बीच में एक नज़दीकी आई और यहां तक कि हर जिले के अंदर मैं स्वयं गया। जिस प्रकार कोविड के समय में हमारे जो साथी थे, 5000 परिवारों से मैंने व्यक्तिगत रूप से बात की, उसी प्रकार से आज ये 50 वर्ष का जो वैभव में प्राप्त हुआ है और जिनके कारणों से प्राप्त हुआ है, उनके घर तक मैं गया, गांव-गांव के अंदर मैं गया और उनके प्रति आभार व्यक्त किया, हमारे पाठकों के प्रति आभार व्यक्त किया। और इसी इसके अंदर हम लोगों ने सांप्रदायिक सौहार्द के संदर्भ में वैश्विक चुनौतियां और भारत की भूमिका, इस पर हम लोगों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक धर्म अंतर्धर्मीय परिषद का हम लोगों ने आयोजन किया। उसके अंदर श्री श्री रविशंकर जी, बाबा रामदेव जी, आचार्य डॉक्टर लोकेश मुनि जी, Brahma Vihari Das ji, cardinal Oswald Gracias, Haji Syed Salman Chishti ji, Prahlad Vamanrao Pai ji, संघ बिग सेना, ऐसे अनेक धर्म गुरुओं ने भाग लिया था। और उसी के बाद हमने, क्योंकि जैसा कि मैंने हमने कहा कि हर विचारों का हम लोग सम्मान करते हैं, अखबार ये सबका होता है, और उसी तहत हमने राष्ट्रीय स्वयं संघ के सर संचालक डॉक्टर मोहन भागवत जी को भी निमंत्रित किया था, उनका एक व्याख्यान आयोजित किया था और हमने हमारे भी प्रश्न खड़े किए थे। और विषय था वो हिंदुत्व और राष्ट्रीय एकात्मता। हम लोगों ने सब समय समय पर अनेक राज्यों के मुख्यमंत्रियों को बुलाया, उनके विचार सुने और उनसे समझने का अवसर प्राप्त हुआ और उसी प्रकार से और हमारे पाठकों तक भी उनके विचार गए। मुझे दो बातों का जिक्र करना चाहिए विशेष रूप से आपके सामने। स्मिता जी, हमने यहाँ पर statue of freedom of press की निर्मित की और statue of freedom of press का जब हमने पता किया तो विश्व का पहला ये स्टैचू था जो ब्लैक रॉक ग्रेनाइट में से हम लोगों ने करीब करीब 10 फीट का बनाया और उस स्टैचू को स्थापित करने के लिए देश के होम मिनिस्टर साहब को बुलाया और साथ ही साथ में किसी भी अखबार के महाराष्ट्र के जो 11 ज्येष्ठ संपादक थे उनको बुलाकर उनको सम्मानित किया और उनको समर्पित किया। Lokmat में कभी यह भूमिका नहीं रही कि हमारा कॉम्पिटिटर है। कंपटीशन खबरों की होनी चाहिए, हम लोगों ने मानते रहे। ये बात हमको हमारे आदरणीय बाबूजी ने बताई थी और इसलिए हम हमारे दोनों जो एडिटर थे 1971 के और 74 के, उन संपादकों के नाम से हम महाराष्ट्र के किसी भी अखबार में काम करने वाले अच्छे जर्नलिस्ट को हर साल सम्मानित करते हैं। ये परंपरा हम लोगों ने कायम रखी है और केवल ये करने वाला हिंदुस्तान का एकमात्र ये मीडिया हाउस है, मैं दावे से कह सकता हूँ। और साथ ही साथ में जिन हॉकर के भरोसे हम लोग अखबार आप तक पहुंचाते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं, पाठकों तक पहुंचाते हैं, केवल उनको भोजन करा देना यहां तक समीचीन नहीं है। तो उनका भी हम लोगों ने यहां पर स्टैचू बनाया और वो स्टैचू जो है वो यहां का जो ज्येष्ठ हॉकर है उनके हाथ से समर्पित नागपुर को करते हुए, विदर्भ करते हुए, पत्रकार को करते हुए वहां पर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री की उपस्थिति में वो किया और किया वो, वो हॉकर ने।
ये दो बात मैं आपको बताना चाहूँगा। और साथ ही साथ में ऐसे अनेक चीज़ों का यहाँ पर निर्माण हुआ। हमने Lokmat की स्वर्ण यात्रा के ऊपर एक किताब बनाया है, जिसका हाल ही के अंदर अमित शाह साहब ने, जो कि हमारे गृह मंत्री, उन्होंने लोकार्पण किया। उस किताब की भी मैं एक कॉपी आप सब लोगों को भेंट देने वाला हूँ। मैं जानता हूँ कि वो जो किताब है वो मराठी में है और मराठी आप पढ़ नहीं पाओगे, उसके बावजूद भी मुझे मराठी से गर्व है, मुझे मराठी से लगाव है, ती माझी भाषा है। और हर भाषा का, हर मातृभाषा का सम्मान करना ये हर व्यक्ति का, हर राज्य का ये कर्तव्य है, ऐसा मैं मानता हूँ। इसलिए मैं आपको दूंगा। हाँ, आगे जाकर हम उसको हिंदी और अंग्रेजी में भी उसको अनुवादित करके बनाने वाले हैं। मगर ये करने के लिए जो हमारे सहयोगी ने इसमें काम किया है उनको भी मैं यहाँ पर पब्लिकली धन्यवाद देना चाहूँगा। इसी के साथ में आज इस कॉन्क्लेव के बाद में आप सब पैनलिस्ट की उपस्थिति में अनुराग ठाकुर जी Lokmat के इतिहास को कलात्मक तरीके से प्रस्तुत करने वाली एक 9 फीट बाय 19 फीट की एम नारायण ने बनाई हुई Lokmat का उसमें इतिहास बताने वाली पेंटिंग जो है उसका Lokmat भवन में हमारे पाठकों को लोकार्पण करेंगे। ऐसे भी कार्यक्रम की व्यवस्था की गई है। मैं मित्रों इस बात, एक बात और बताना चाहूँगा कि जिसका मैंने जिक्र किया, मैं हल्के से जिक्र किया कि आज ये नेशनल मीडिया कॉन्क्लेव के लिए पूरे विदर्भ से करीब करीब 250 पत्रकार एडिटर्स आए हुए हैं। जैसा कि मैंने कहा कि 400 किलोमीटर से लोग चलकर यहाँ पर आए हुए हैं। इस पे से आप जान सकते हैं कि यहाँ के पत्रकार कितने वाइब्रेंट है, कितने सेंसिटिव है और कितना इन आपकी इस कॉन्क्लेव को महत्व देते हैं। मैं उनके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूं अपना। और अंत में एक बात फिर दोहराना चाहूंगा कि पत्रकारिता हमारे लिए पेशा नहीं, बल्कि समाज को श्रेष्ठ बनाने का एक माध्यम है, ऐसा मैं मानता हूं। और बाबूजी ने जो कहा था कि अखबार का अगर मालिक कोई है तो उसका पाठक है, और उसी बात सीख को हम आगे बढ़ाते हुए हमें गर्व है कि पत्रकारिता परमो धर्म हमारा मूल मंत्र है। आज का ये आयोजन इसी मूल मंत्र की व्याख्या है। मैं आप सबसे फिर से एक बार निवेदन करूंगा कि अपना प्रेम और स्नेह यूं ही बनाए रखिए और हमें आप समय से समय समय से पर मार्गदर्शन करते रहे। धन्यवाद। जय हिंद।